नवश्कार दोस्तों आज दोस्तों मौसम ठीक हुआ है वैसे मौसम खराब ही चल रहा है कई दिन से के गर्मी ओरीती बहुत जाद है तो आज हलकी ठंड मैसुस हुई है सुब उठके अब दोस्तों अपने काम से चल रहे हैं कई काम करने हैं और दोस्तों मेरा मूँ अई सा हो रहा है तो जी थोड़ा सा चलते हैं एक काम करके आते हैं छोटा सा निच्चे आ गये हैं जी सब अपने अपने काम मूँ में लग रहे हैं तो यहां दोस्तों दूद बगएरा सब निकल गया है बक्की क्या अब चलते हैं यह एक बोपर फिर थोड़ा काम खेत में करैंगे थोड़ा काम बजार में है ठोड़े देर के लिए जाना पड़ेगा चल रहे हैं जी अब दोस्तों आ लिए हैं वहां से काम निप्टा के कपड़े बदल लिए हैं अब दोस्तों चल रहे हैं मोटर साइकल लेकर बभलु भाई के पास में जो हमारा पत्ती का काम रह रहा है उसे करते हैं क्योंकि दोस्तों आपको पते हैं यह ऐसे पेचीदा काम कि ऐमें में बड़ा बरी कि काम है कई कई आद्मि लगने काम है फिर दूस्टों ढूअब बार ट्रोली नहीं है कूल भी से छाध मार्य है और तो क्टी का काम कर लेते हैं फिर दोस्तों चलना पड़ेगा उस है कि दवाई लानी है कई काम करने हैं तो वे काम भी करेंगे और यहां देखें जी जो यह मोनू भाई का जीर एक्स टारे का बीज कटा आइसकी पेड़ी फूट का रही है तो अठारे बीज दोस्तों चल सकता है थोड़ा काटी से ही जो है चीलने वाले थोड़ा हट रहे हैं इ सब्सक्राइब करते हैं तो अभी 38 के साथ में इनकी बुवाई करते रहें तो दोस्तों अपना पत्ती वे लग जाते हैं फटापट अब वहां से बबलु भाई के पास मा आ गए हैं जी यह देखो नाली बढ़िया साफ कर दिया बबलु भाई ने और इधर भी पानी मांग गया है अभी सभी पानी देना पड़ेगा क्योंकि अभी हमारा गन्नों का काम चल रहा है और हम यह चा रहे हैं कि घास कितनी भी हो जा यहां भी हाँ भी हाँ भी सारे में जो है गन्ना उग्या है वैसे नील गाया थोड़ा खूंद भी आ है लेकिन कोई नहीं अभी यह उगता रहेगा पानी आता रहेगा इसे हलकाल का डोज बहुत पड़ी है केत में घास की कोई दिक्कत नहीं है बस एक बार छोटा ट्र ला आज लगए लागशतों कर लेकते हैं प्रॉंद तो फ्रत चल रहें आपना पत्ति का काम कर लेता है 12 चलि रहा है पाजया पानी पीले सभी तरी इधर भी देखको हगाना बहृत बड़ी से निचल ड.ol pan आपना चले चलते हैं वो देखकों जिए बदकार फटापट जाहेर रहा है अपना दोसतों कला भी आप दिन को जाता है तो इसलिए बाई दिस्टब ना हो हाँ तो अपना काम हम खुदी कर लेंगा राम राम कोई दिक्कत नहीं फिर दोस्तों इसमें जो है बबलु भाई को नए आइडिया आ गया है बहुत भैतनिन वाला हमारा चोटा टेक्टरी जोद्देगा इसे वह किस तरह से इसे जुताई करेगा वह आइडिया आपको उसी दिन दिखाएंगे जिस दिन वीडियो बनेगी दोस्तों अब यहां काम करते हुए लाश्ट में आगर देखो सचिन भाई सुबहे की कटे हुए ताजे ताजे गन्ने लेका आ गिये हैं तो अदम मील में जाओगी हाँ सही अभिया और देखो जी फसकाव है ट्रोली यह देखो हमारे गाओं के बहुत चोड़ी ट्रोलियों म सचिन भाई का किल लेकाड़ है तो बहुत आज भी आज आज के जमाने में भी फेलनी है जी बहुत पावरफुल टेक्टर अपने आप में मारे के तो खेर दिन बहुरी के बिचारे के वह तो जिन्दिकी का मज़ा ले गया पर यह ट्यक्टर वे हैं जो आज भी पचास पच लगजेगी खूटिंग टॉंग यह देखे जी बवलु भाई ने पूरी हिम्मत मार दी है बिल्कुल दी एंडी कर दिया है जी इसका तो दोस्तों ऐसे ही जो है अपने काम को जो है बिल्कुल अपने उपर हावी नहोने दें थोड़ा थोड़ा करते रहें आपको सुबह द प्रोड़क्शन रहता है वो आपको जरूर दिखाएंगे यह देखें जी क्योंकि इस पर हमें पत्ती से लिए निकालनी पड़ रही है क्योंकि यह हमने पिछले बरस बारिस का मोसम था उस टाइम ज्यादे बुआई पर मार्च फरवरी मार्च के बीच में वहा था इस है किदर तो यह लेजर से बुआता तो इसमें जरूत हैं यह पत्ती सारी जो खाधं है वीच वीच में इस में फैला देंगे इसकी पत्ती भीची में है तो इसका पूर्ती हो जाएगी बग्यिस में मटी शड़ जाएगी फिर से कोई दिक्कत नहीं होगी यह पूरा प्रोडक्शन देगा अपना पिंग टॉंग लोजी कर दी आया खेत पूरा और बहुती सब कि माग्य बढ़ते हो आपका नाम होता है आप अपना काम बढ़ते हो आपको शांती मिलती है और गलत करते हो तो आपको समाज इक बद्दुवा मिलती है जो कि आपको डाउन करती है समाज में निच्चा देखते हैं और जो है काम आपका डाउन हो जाता है तो यह चीज है जी हमें सच्छे का प्रियास करें थोड़ा करें लेकिन इधर उदर गूमने से अच्छा है कि अपने काम को वरियाता दें बभल भाई च्छाया में जा लिया हैं दोस्तों मैं भी चल गाओ आज ये सुकर है कि चलो परवा हुआ है लेकिन हवा है और देखें जी गहों वैसा बोना रहा नहीं गहों तकड़ा पानी आने से और भी तकड़ा हुआ एक बिलहांद लंबाई गहों बढ़ा गया जी बहुत ही बड़ी हा गहों रहा है एक दिन इसमें अंदर गुसके भी आपको बभलु भाई को फोन देकर वो दिखाऊंगा बाकी दोस्तो पत्ती निकाल दी है अब इसमें जो है ये एक पानी पट में ऐसी निकाल देंगे फिर इसमें डोज लगा के जुताई करके तब इसमें पानी देंगे तो तब ये फिर अपना जो है स्पीड पखड़ेगी पहला पूरा ब्यात करता है तब बढ़ता है उपर वहां सा आगी हैं जी पानी वानी पी का आप भी पानी पीलो यहां भी दिवार के पास में ये पैटो-टैट वाला एक पैटो-टैट मतलब दो खूर बोखेते जो एक छोड देते हैं बीच में तो इसमें बोहर गन्ना हमने ट्रेंच का इसलिए नहीं बोया अगर यह समें हम में बेनफिट हो जायागा कि एक तो हमें यह उजाडते गहुनीबू पाते हैं अब इसमें दो बेनेफिट होगी है हमारे केक तो हमारा ये हो गया उजाड़ना नहीं पड़ा हम पत्ती फैलवादी थी अब इसमें डोज लगा के टूफोर्डी मार देंगे जो है इसमें अपना घास और पत्ती गल जाएगी गन्ना बरसाथ से पहले असोजी कर लेंगे टिंग टॉंग अभी एगंटा पानी ओर चलेगा इसमें दोस्तों फिर जो है पूरब दिसास है घर्मी होके बहुत जाद है बबलु भाई चल दी है उदर पानी दोस्तों चली रहा है थोड़ा सा पानी कम कर दिया उस वाले में खोल दिया नाली साफ कर कर दूस्तों चल रहे हैं सभी आराम कर रहे हैं पेड़ो निचे जंगल में कौई नहीं है सब भार में लेकिन अब अब दूफैर में इतनी जदा घर मीं है कि दिक हो मंदीर पी माता के मंदीर पी सब निच्छे इ動画 हैं घड़ की तो दोस्त हम से इसी तरह काम करेंगे धीर दिर अपना दोस्तों अब भी हम अपना तीन दिन में पिड़ी पाड़ी और इसकी अड़ावे की जैसे चोड़ा पत्ता हो रहा है यह बहुत ज्यादा बड़ा हो जाता है दोस्तों यह इतना बड़ा हो जाता है तो जमीन में ताकत है रही से जो है प्राकरतिक शक्ती मिले हुई है तो इसका टू-फोडी और यूरिया मिला के हलकाल का हरीखाद बना देंगे इसकी तो अग्गे काम चलता रहेगा इतने घंबों के फसल आएगी इतने अपना गन्ना सही से डाल देंगे टिंग टॉंग धन